आप देख रहे हैं crimeindianews, खबर के अंदर का सच। हम आप पर हुए जुल्म का करेंगे खुलासा।
साप्ताहिक बाजार में कुल्हाड़ी से पत्नी की हत्या कर फरार चल रहे आरोपी पति को आखिरकार गोबरवाही पुलिस ने तीसरे दिन शनिवार की सुबह पकड़ लिया। आरोपी ने गुरुवार 18 मार्च की शाम बघेड़ा ग्राम में पत्नी की हत्या की थी। तब से गोबरवाही पुलिस आरोपी की तलाश कर रही थी। तुमसर न्यायालय ने उसे 22 मार्च तक पुलिस हिरासत में रखने के आदेश दिए हैं। आरोपी पति का नाम पिपरा ग्राम निवासी शिशुपाल मंगलदास बर्वे, उम्र 40 वर्ष बताया जा रहा है। जानकारी के अनुसार शिशुपाल की पत्नी शालू बर्वे उम्र 35 वर्ष उससे अलग अपने मायके आष्टी ग्राम में बच्चों के साथ रहती थी। शालू सब्जी की दुकान के जरिए परिवार चलाती थी। गुरुवार को उसने बघेड़ा ग्राम के बाजार में दुकान लगाई थी। शाम 7:30 बजे शिशुपाल वहां पहुंचा और शालू को अपने साथ चलने को कहने लगा। जब उसने मना किया तो शिशुपाल ने कुल्हाड़ी से हमला कर उसकी हत्या कर दी। तभी से थानेदार एपीआई दीपक पाटिल अपनी टीम के साथ आरोपी की तलाश कर रहे थे। हत्या करके आरोपी शिशुपाल पिपरा के जंगलों में जाकर छुप गया था। सुबह वो कुछ समय के लिए सड़क पर आया तो गोबरवाही पुलिस ने उसे धर दबोचा। आरोपी शिशुपाल मंगलदास बर्वे के खिलाफ धारा 302, 324 के तहत मामला दर्ज किया गया है। तुमसर न्यायालय ने उसे 22 मार्च तक पुलिस हिरासत में रखने के आदेश दिए हैं। ये कार्रवाई वरिष्ठों के मार्गदर्शन में गोबरवाही पुलिस थाने के थानेदार दीपक पाटिल, पुलिस हवलदार मनोज साकुरे, महेश गृहपुंजे, गजानन चौहान, विष्णु जयभाने और नारायण कायंदे ने की है।
BS crime India news के साथ जुड़े रहने के लिए YouTube, website, Twitter, Facebook, Instagram पर वीडियो देख लाइक, कमेंट और शेयर करें। साथ ही YouTube channel को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें और Google play store से bscrimeindianews.com के एप्लीकेशन को डाउनलोड कर रोजाना ताजा खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे।